तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, वांगलिंग यहाँ पर मैजिकल आर्सेनल यूज करता है। अब आगे, और जब भी जब भी ये इस टेक्निक को यूज करता था, ये बाईफान की मन ही मन तारीफ करता था कि उन्होंने क्या ही स्पेल बनाया। मतलब आप जो सोल्स को निपटाए हो उन्हें यूज कर सकते हो। तो फिलहाल इसमें से मास्टर वाइट का जो सोल था वो बाहर निकलता है पावरफुल किलिंग इंटेंट के साथ। अब वो जो हेडलेस पर्सन था वो भी मानो उसके सामने कुछ नहीं था। तो फिलहाल इसका बैटल हेडलेस पर्सन के साथ शुरू हो जाता है और भी बहुत सारे सोल्स थे, तो सिचुएशन बदलने लगता है। लेकिन क्योंकि ये एक सेलेस्टियल स्पेल है तो वांगलिंग के पास जो बची कुछ एनर्जी थी सेलेस्टियल ऑरा, इसे वो यूज करना पड़ता है। और क्योंकि इसके पास जुआन मॉ का ओरिजिन सोल था तो ये उसकी मदद से इस टेक्निक को थोड़ा यूज कर पा रहा था। लेकिन फिर भी इसे ज़्यादा सेलेस्टियल ऑरा चाहिए होगी, नहीं तो ये स्पेल फ्यूचर में यूज नहीं कर पाएगा। अब ये चीज़ें देखकर ऑल सिर भी थोड़े से डर जाते हैं, मतलब संकोच करते हैं। उन्हें भी नहीं लगा था कि यार इस बंदे के पास ऐसा कुछ होगा। अब ऑलसीर को गुस्सा आता है, ये अपनी एक उंगली आगे बढ़ाते हैं और स्पेस को मानो पेनेट्रेट कर रहे हो, एक बड़ा सा पाइथन निकलता है और वांगलिंग की तरफ ये इसे बढ़ा देते हैं। और बस ये केवल पाइथन नहीं था, इसके अंदर थोड़ा सड़ा हुआ किलिन भी था। और इसके पीछे से पांच और हेडलेस लोग, मतलब जिनका सर नहीं होता है, वो भी चार्ज करते हैं और ये सभी मास्टर वॉइड को घेर करके अटैक करना शुरू कर देते हैं। वांगलिंग दिमाग लगाता है कि यार जो एटीन्थ लेयर में ऑलसीर के अवतार से उन्हें बुलाऊं क्या, लेकिन फिर ये सोचता है कि यार यहीं पर ऑलसीर है और ऑलसीर शायद यही दिमाग लगा रहा था कि जब मैं इस पर अटैक करूंगा तो शायद ये मेरे दोनों अवतार्स को बाहर निकाले। ये वांगलिंग का गेस था और शायद सही भी था। अब वांगलिंग पाइथन पर चार्ज करता है और उसकी बॉडी पर एक आर्मर बना हुआ था व्हाइट वर्मिलियन बर्ड का। तो फिलहाल एक तरह से पाइथन का क्राई और अपना वर्मिलियन बर्ड का क्राई दोनों काउंटर करते एक दूसरे को। ऑल सिर स्माइल करते हैं, वो इस वर्मिलियन बर्ड का भी वेट कर रहे थे अपने अवतार के अलावा। और जैसे ही ये वर्मिलियन बर्ड प्रकट होती है, ऑल सिर आगे बढ़ते हैं, वांगलिंग के करीब पहुंचते हैं और सीधा वर्मिलियन बर्ड पर अटैक करने के लिए बढ़ते हैं। कि इनका एक टेक्निक था शायद कोई हेवनली फेट सेक्ट में फोर स्पिरिट, उसमें वर्मिलियन बर्ड का स्पिरिट मिसिंग था। पाइथन अब वांगलिंग पर अटैक करता है और वही वर्मिलियन बर्ड की तरफ इनका हाथ बढ़ता है। वर्मिलियन बर्ड फ्लेम को रिलीज करती है। अब वांगलिंग का चेहरा एकदम उतर चुका था, लेकिन इसके आंखों में डर नहीं था। इसका थर्ड आई खुलता है और इसका ओरिजिन सोल बाहर निकलने लगता है और एंशियंट थंडर ड्रैगन तुरंत ही एक रोर मारता है। रोर की वजह से वांगलिंग थोड़ा और वीक हो जाता है, लेकिन पाइथन वो पीछे भागता है चिल्लाते हुए। पहले ये वांगलिंग का डिवोर करना चाहता था, लेकिन अब भाग जाता है और इस थंडर की आवाज सुनकर इवन ऑल सिर भी शॉक्ड हो जाते हैं। और जो थंडर पावर था ये पाइथन को भागने नहीं देता है, इस पर लगातार अटैक करता है। अब ऑलसीर का भी किलिंग इंटेंट बढ़ जाता है। इन्हें लगा नहीं था कि वांगलिंग के पास ऐसे भी स्पेल्स होंगे। फिर भी इनका हाथ वर्मिलियन बर्ड की तरफ बढ़ते रहता है और लेफ्ट हैंड ये वांगलिंग पर एक अटैक करते हैं कि तुम्हें कोई नहीं बचा सकता। इधर वो छह एल्डर्स हेल्प करना चाहते थे वांगलिंग का, बट टाजिया बहुत स्ट्रांग था। उनमें से तीन एल्डर्स सीरियसली इंजर्ड हो चुके थे। अब ये जो अटैक था वांगलिंग पर, ये ऑलसीर का किलिंग मूव था। वांगलिंग तुरंत ही अज्योर शील्ड निकालता है, लेकिन जैसे ही वो पाम अटैक टकराता है इसका शील्ड दो भागों में पट जाता है। मौके का फायदा वांगलिंग ऐसे उठाता है, यह तुरंत ही स्पेस में से गॉडस्लिंग स्पीयर को निकालता है और ऑलसीर का जो पाम अटैक आ रहा था उस पर चला के मारता है।
स्पीयर भी गायब हो जाता है, क्योंकि वैसे भी इल्यूजन फॉर्म में था, पूरा तरह से सॉलिड में नहीं बदल पाता था, क्योंकि वांगलिंग अभी भी इसके पूरे पावर को यूज नहीं कर पा रहा था। और दूसरी बात ये थी कि फिलहाल ये इंजर्ड भी हो चुका है, लेकिन फिर भी जो ऑलसीर का ये हैंड था, अंगूठा खास करके एकदम नम पड़ जाता है और उनका किलिंग इंटेंट और बढ़ जाता है। और इन्हें समझ में आ रहा था कि यार ये वांगलिंग को मारना तो पड़ेगा। ये भी समझ में आता है कि इस बच्चे को मारना कितना कठिन है, लेकिन इधर वांगलिंग को थोड़ा और समय मिल जाता है और इसका पागलपन बढ़ता है। ये बोलता है कि आप मुझे मारना चाहते हो, प्राइस तो आपको भी पे करना पड़ेगा। अब वांगलिंग का थर्ड आई खुलता है ऑल सीर की तरफ। टीचर, पुराने टीचर और उनके शिष्य का अलग लेवल पे बैटल शुरू हो चुका था। एक मारना चाहता था और दूसरा बचने के लिए बस स्ट्रगल कर रहा था, मतलब वाटर और फायर जो मिक्स नहीं हो सकते। अब इस दौरान थर्ड आई खुलता है तो रेड लाइट निकलता है और ऑल सीर को घेरने लगता है, उनके पाम को, साथ में ऑल सीर को भी। ऑल सीर भी कांप जाते हैं और चिल्ला के कहते हैं कि सोर्स ओरिजिन, इनकी बॉडी भी गलने लगती है। लेकिन इस दौरान इनके हजार ऑल सीर्स पीछे में प्रकट होते हैं, लेकिन शायद सोर्स ओरिजिन की वजह से वो जो बैलेंस था वो इनका बिगड़ने लगता है। अब इस दौरान इस चीज को देखकर वो जो छह एल्डर्स में से एक थे वो काफी गुस्सा हो जाते हैं, क्योंकि वांगलिंग को बचाना था और वो लाइफ और डेथ सिचुएशन में था, और वो अपने ओरिजिन सोल को ही डेटोनेट करने लगते हैं, यानी कि फोड़ने लगते हैं। और थे वो निर्वाणा शैटर लेवल पे, क्योंकि बस इन्हें उम्मीद थी कि इनकी मदद से शायद वर्मिलियन बर्ड फिर से ग्रो कर पाए। इधर ऑल सिर अपने थर्ड आई को टच करते जहां पर तीन मार्क चमक रहे थे, और एक मार्क को ये निकाल देते, शायद वो सील होगा तो इनका कल्टीवेशन बढ़ जाता है। और वांगलिंग का जो सोर्स ओरिजिन था उसे ये ब्लॉक कर देते हैं, और वो जो बंदा अपने सोल को एक्सप्लोड करने जा रहा था उसे भी रोक देते हैं, मतलब उसके इंपैक्ट को शायद उसने खुद को डिस्ट्रॉय कर लिया था, तो ऑलसीर को कुछ नहीं होता। लेकिन इधर वांगलिंग को समय मिल जाता है, ये पीछे हट जाता है, अपने और ऑलसीर के बीच की दूरी बढ़ा लेता है। इधर ऑलसीर जो पहले थोड़ा ओल्ड दिखते थे, ये पहला सील हटाने के बाद पहले से काफी यंग दिखने लगे थे, मिडिल एज मैन, पचास साल के आसपास। और जब टाजिया भी सौरा को फील करता है तो वो भी हैरान था, और ये बोलते हैं कि बीस हजार साल बाद मैं फर्स्ट सील को खोल रहा हूँ, वांगलिंग तुम्हें चैन की सांस लेना चाहिए। अब इनका जो पावर लेवल था वो फर्स्ट हेवन ब्लाइट के पीक पर जा चुका था, और ये बोलते भी हैं कि मानना पड़ेगा तुम मेरे ही डिसाइपल हो। और वहीं दूसरी तरफ डेमन स्पिरिट लैंड के बाहर में दस हजार कल्टीवेटर्स की आर्मी यहाँ पर प्रकट होती है, जिन्हें कि एक ओल्ड मैन लीड कर रहे थे पावरफुल सेलेस्टियल ऑरा के साथ, और इनके पीछे भी मानो सौ सेलेस्टियल्स हो। ये लोग रेन सेलेस्टियल रियल्म के थे। और ये जो व्हाइट रोब एल्डर थे, मतलब जो वो लेडी थी किंग शुआंग, उन्हें भी सेलेस्टियल लॉर्ड कहा जाता है, उनके बाद इन्हीं का नंबर था। फिलहाल ये अलायंस में एल्डर थे, और मास्टर जो जोंग जुआन है उसके बाद पावर लेवल्स के मामले में ये दूसरे नंबर पे आते हैं। वहीं दूसरी तरफ से वर्मिलियन बर्ड डिवाइन एम्परर का सोल जो था, ओरिजिन सोल, इधर पहुंच चुका था। तीसरी तरफ से दो लोग और आ रहे थे ब्रिलियंट वॉइड रियल्म के, मू बिंग में और वो ओल्ड मैन।
लेकिन इस दौरान एक स्ट्रेंज डोमेन को दिखाया जाता है जो कि काफ़ी फॉरबिडन लैंड था, जहाँ पर जंगल लकड़ियाँ काफ़ी घने थे, एक हरे मिस्ट का पूरा एरिया भरा हुआ था, मतलब यहाँ पर बहुत कम लोग जा सकते हैं। ये लोकेशन था फोर डिवाइन सेक्ट में से अज्योर ड्रैगन डिवाइन सेक्ट का। और इस दौरान वो ओल्ड मैन यहाँ पर प्रकट होते हैं, यानी वर्मिलियन बर्ड एम्परर, और यहाँ से कुछ ट्रेजर लेने आए थे। यहाँ के जो एल्डर्स थे इन्हें ग्रीट करते हैं और ये बताते हैं इनको कि हमारे वर्मिलियन बर्ड का एक बंदा जाग चुका है, यानी उसने उस पावर को जगाया है, तो फिलहाल मुझे जाना पड़ रहा है, तो मैं ट्रेजर लेने आया हूँ। और ये बोलते तुम लोगों को मेरे साथ चलना पड़ेगा। इनके पास पहले से वो जो ब्लैक टॉर्टोइज डिवाइन सेक्ट का और व्हाइट टाइगर डिवाइन सेक्ट का ट्रेजर था। अब यहाँ पर दूसरी तरफ वांगलिंग थोड़ा दूर आ चुका था, लेकिन इसकी आंखें पूरी लाल थी। अब जो छह कल्टीवेटर्स थे निर्वाणा शैटर पे, उनमें से तो एक ने खुद को एक्सप्लोड कर लिया था, तो पांच ही बचे थे। और ज़्यादातर लोग निर्वाणा शैटर अर्ली फेज या मिड फेज में थे। और टाजिया खतरनाक आदमी था, तो फिलहाल ये इंजर्ड तो थे ही। फिलहाल वो जो ह्यूमन टाइप फिगर था टाजिया के साथ में, उससे तो फ्ला, फ्लावर इंपीरियल कंकोबाइन ने लगभग हरा दिया था। ऑल से एकदम इधर शांत थे क्योंकि इनका ऑरा बढ़ चुका था। और फिर से ये एक बार वांगलिंग की तरफ बढ़ते हैं और ये बोलते हैं कि मैं फर्स्ट हेवन ब्लाइट में होकर तुम्हें मार रहा हूँ, तुम हेल में जाकर भी खुश हो सकते हो। और जब ये बढ़ते हैं तो वांगलिंग को लगता है कि मानो इसके बॉडी पर कोई पिन चुभा रहा हो, इसके सोल को इंजर्ड कर रहा हो। और ये वांगलिंग खून की उल्टी करता है। वांगलिंग जानता था कि अगर ये लाइफ में ऐसे स्ट्रगल नहीं किया होता तो कब का मर चुका होता। अब वांगलिंग बहुत सारे फ्लाइंग स्वॉर्ड निकालता है और ऑलसिर की तरफ बढ़ा देता है, और साथ में थर्ड वॉर गॉड चैरियट भी, जो कि बटरफ्लाई में बदल जाती है और फिर से अपने पंखों को लहराती है। और जब पंख लहराती है तो लॉ पावर निकलता है, बट ऑलसिर को फर्क नहीं पड़ता। मानो ये आगे बढ़ते बढ़ते कोई मंत्र पढ़ रहे हो, और ये जो तलवारें आगे बढ़ती हैं वो तुरंत ही खत्म हो जाती हैं इनके पावर के सामने। और ये जो तलवार टूटते हैं ये वांगलिंग पर ही अटैक करने लगते हैं, लेकिन बटरफ्लाई इन्हें डिस्ट्रॉय कर देती है। अब बटरफ्लाई दोबारा से पंख लहराती है, बट ऑलसिर को फर्क नहीं पड़ता, वो कोई मंत्र पढ़ते हैं और एक एक्सप्लोजन होता है। मतलब जैसे ही वो बटरफ्लाई का पावर आगे बढ़ता है, मानो एक और अपने आप फैलती है और उसे काउंटर करती है। अब वांगलिंग करे तो करे क्या, ये ब्लड को निकालता है और थर्ड सील जो था उसे खोलने लगता है। बटरफ्लाई के विंग्स और बढ़ जाते हैं। ऑलसिर फिर से बहुत सारे जो फ्रैगमेंट्स इधर पड़े थे उससे वांगलिंग पर अटैक करते हैं। अब वो जो पत्थर आ रहे थे बटरफ्लाई उन्हें डिस्ट्रॉय कर देती है, पर इस दौरान ऑलसिर वांगलिंग के करीब पहुंच जाते हैं और अपना फिंगर अटैक वांगलिंग के आईब्रोज की तरफ बढ़ाते हैं। अगर ये अटैक पड़ा तो वांगलिंग का मरना कंफर्म था, चाहे एंशिएंट गॉड बॉडी हो चाहे कुछ भी हो। वांगलिंग के मन से आवाज आती है अंदर से कि मैं मर नहीं सकता। ये तुरंत ही शॉर्ट शीथ निकालता है और ऑलसिर का जो इंडेक्स फिंगर था उस शीथ से, यानी कि जो तलवार की म्या, म्यान होती है उससे टकराती है और एक कोलिजन होता है। शॉर्ट शीथ में भी क्रैक्स आ जाते हैं, लेकिन वो फूटता नहीं। लेकिन जो फोर्स पड़ा था, क्योंकि वांगलिंग ने इस शीथ को पकड़ा था, तो वांगलिंग पीछे जाकर गिरता है, खून की उल्टी करता है।
और इसे लग रहा था मानो ये बेहोश हो जाएगा, लेकिन फिर भी क्योंकि ये बंदा था हेवन डिफाइंग, जो कि हेवंस के सामने झुकता नहीं है, तो अभी भी ये आंखें खोल के था। ऑलसीर शांत थे, लेकिन वो जो फोर्स था इन्हें भी थोड़ा पीछे फेंक दिया था। ये फिर से आगे बढ़ते, टेलीपोर्ट करते हैं, वांगलिंग पर अटैक करने वाले थे, पर एक killing intent demon spirit land की गहराइयों से आता है। टैटूज प्रकट होते हैं जमीन के नीचे से। ये जो शैडो था बहुत फास्ट था, ऑल सीर से भी ज्यादा फास्ट था। और आवाज आती कि जो भी मेरे लॉर्ड को हर्ट करेगा वो टाशान का यानी मेरा हमेशा के लिए दुश्मन बन जाएगा। तो ऑलसीर का जो पाम अटैक आता है उसे ये बंदा अपने एक टालिस्मैन से, जो कि बीस्ट के स्किन का था, उससे ब्लॉक कर देता है और वांगलिंग को लेकर वहां से थोड़ा दूर आता है। वांगलिंग फिलहाल इसके मतलब हाथों में था, हालांकि इसके टैटूज कोलैप्स कर जाते हैं। बिग हेड को दिखाया जाता है जो कि इंजर्ड था फिलहाल, और ऑलसीर का अवतार इसे मारने वाला था, बट लीजी उस अटैक को रोकता है। लीजी की बॉडी कोलैप्स कर जाती, बस इसका ओरिजिन सोल बचता है और हॉलोविंड फिलहाल इसे बचाते हैं। लेकिन इस दौरान हॉलोविंड भी इंजर्ड हो जाते हैं क्योंकि ऑलसीर के टोटल आठ, आठ अवतार है और I guess Wangling ने तीन मारा है तो पांच और जिंदा होंगे। दो मारा है और एक मतलब पूरी तरह से खत्म ही है लगभग। हॉलोविंड फिलहाल पीछे हट जाते हैं इन दोनों को लेकर। साथ में दो चैन ब्रदर्स भी थे जो कि सीरियसली इंजर्ड थे। वहीं दूसरी तरफ ताजिया मून बरियल अटैक यूज करता है और इसके अटैक की वजह से पांचों एल्डर खून की उल्टी करते हैं और लगभग कोलैप्स ही कर जाते हैं। और जो भी सौ डिसाइपल्स थे, क्योंकि ये लोग मिला जुला टेक्निक यूज कर रहे थे, तो वो लोग भी खून की उल्टी करते हैं। बट ऑलसीर को फर्क नहीं पड़ता है, वो सीधा टाशान पे ध्यान देते हैं कि तुम लंबे समय से छिप रहे थे, तुम बाहर कैसे आ गए, मुझे लगा तुम आओगे नहीं। टाशान कुछ बोलता नहीं है, मतलब वो लंबे समय से छिपा हुआ था क्योंकि भाई फाइट तो ये इसका था भी नहीं। लेकिन जब ये वांगलिंग को ऐसा लाइफ और डेथ सिचुएशन में देखता है तो इसका मतलब अंदर से आवाज आती है कि नहीं यार ऐसे कैसे छोड़ सकता हूँ। अब वांगलिंग की आवाज नहीं निकल रही थी, फिर भी बोलता टाशान। इसकी आंखें एकदम शार्प हो चुकी थी। टाशान इसको पकड़ के था और उसके भी होंठ से थोड़ा ब्लड आ रहा था। वांगलिंग एक गहरी सांस लेता है कि भाई मुझे जाने दो, बिग हेड वगैरह की हेल्प करो। और फिर से ये स्वॉर्ड शीथ को निकालता है, ऑलसीर की तरफ किलिंग इंटेंट के साथ देखता है। मतलब वही फ्रेंड, वही वांगलिंग जो प्लेनेट सुसाकू पर हुआ करता था, कुछ वैसा इसका रूप था कि मैं वांगलिंग हेवन डिफाइंग कल्टीवेटर हूँ, मर भी जाऊंगा ना तो भी झुकूंगा नहीं, मैं किसी चीज से नहीं डरता हूँ, और ये तो मृत्यु है बस। और जो स्वॉर्ड शीथ था वो फूट जाता है, उसके अंदर जो रस्टी आयरन स्वॉर्ड था वो बाहर निकलता है। टाशान हेजिटेट करता है, लेकिन फिर वांगलिंग के कहने पर यहाँ से चला जाता है और मास्टर हॉलोविंड और बिग हेड वगैरह की तरफ पड़ता है। वांगलिंग ने बोला था टाशान को कि यहाँ से निकल जाओ, कि ठीक है तुम अटैक संभाल लोगे, तुम्हारे पास टैटू क्लैन का होली एंसेस्टर का पावर है, लेकिन कितने अटैक, ऑलसिर बहुत पावरफुल है। अब तलवार वांगलिंग पकड़ता है, गहरी सांस लेता है और बोलता है, मतलब एक अलग ही भाव के साथ, कि मैं आपको टीचर एक बार कह देता हूँ, क्योंकि बिना आपके शायद मैं मैं आज जैसा हूँ वैसा नहीं होता, शायद होता भी तो पता नहीं कहीं और जगह कल्टीवेट कर रहा होता, लेकिन अब ये मेरा स्ट्रगल है सर्वाइव करने के लिए। अगर मान लो मैं मर गया ना तो मुझे प्लेनेट सुजाकू पर दफना देना, और मेरे जो दोस्त वगैरह हैं कृपया उन्हें कुछ मत करना। ऑल सीर इसकी तरफ देखते हैं और हाँ में सर हिलाते हैं। अब वांगलिंग हंसता है, लेकिन इस हंसी में एक अलग एरोगेंस था, बॉडी पेन में था, ओरिजिन सोल कभी भी कोलैप्स कर सकता था, मतलब टुकड़ों टुकड़ों में बढ़ रहा था, बट हाथ इसके नहीं कांपते। तलवार को ये उठाता है और चिल्लाता है ऑल सीर। अब फिलहाल तलवार को ये चला चुका था, एक स्ट्राइक, दो स्ट्राइक, तीन स्ट्राइक, ऑल सीर को फर्क नहीं पड़ता। ये वांगलिंग को देखते हैं और स्वॉर्ड स्ट्राइक को देख रहे थे जो एक दूसरे से कनेक्ट हो रहे थे। सात, आठ, मतलब वांगलिंग नौ बार तलवार चला लेता है। बढ़ते बढ़ते तेईस स्ट्राइक तक वांगलिंग पहुंच चुका था और शायद ये इसका लिमिट था। इसके आसपास जो फायर आर्मर का ऑरा था वो खत्म होने लगता है, उसे भी आयरन स्वॉर्ड में भेज देता है। चौबीस। अब वांगलिंग के बॉडी से ऐसा फटने की आवाज आती है, आंखों से ब्लड आ रहा था। पच्चीस तलवार, और इस समय वांगलिंग के चेस्ट से भी ब्लड आने लगता है। इसके जो जख्म थे मानो खुल जाते हैं, लेकिन अभी भी इसका जो विल पावर था अभी भी इसकी बॉडी को जमीन पे जाने से रोक रहा था मानो। ऑलसीर बोलते हैं कि जो तुम कर रहे हो ये यूजलेस है मेरे फर्स्ट हेवन ब्लाइट कल्टीवेशन के सामने, तुम्हें एटलीस्ट तीस स्ट्राइक करने पड़ेंगे इस स्यूडो निर्वाणा वॉइड ट्रेजर के साथ, ताकि मैं आगे आने से रुक पाऊं। वांगलिंग की आंखें बंद हो रही थी, मतलब धुंधला सा आंखों के सामने छा रहा था। ये बोलता है ऐसा, ये तलवार चलाता है। सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस। ऑलसीर भी बोलते यार। अब वांगलिंग का ओरिजिन सोल भी कोलैप्स करने लगा था। अब ये सोचता है मैं ओरिजिन एनर्जी यूज करूं, और फिलहाल ये तीसवां स्ट्राइक भी कर देता है, लेकिन ये रुकता नहीं है, बढ़ाते जाता है, तैंतीस तक पहुंच जाता है। अब ये तैंतीसों अटैक ऑलसीर को घेर लेते हैं, और ये और इतनी खतरनाक थी कि मानो ऑलसीर को भेद देगी। ये जो रस्ट मार्क था यानी जंग लगे हुए मार्क इस ऑरा के साथ फ्यूज हो जाते हैं। लोग जो भी बैटल कर रहे थे फिलहाल अपने बैटल को छोड़ देते हैं। इवन टाजिया इस तरफ देखता है, टाशान वो चिल्लाता है मतलब मास्टर, मतलब उसकी रूह कांप जाती है। बिग हेड भी एक अलग पेन फील करता है अपने सोल के अंदर। मास्टर बोलता है, लिटिल लिन का भी सेम हाल था, मतलब सेटूनान बोलता है लिटिल लिन, ये वांगलिंग को लिटिल लिन ही बोलता था, जो कि एक ऑलसीर के साथ बैटल कर रहा था और खुद इंजर्ड था, क्योंकि इसका पॉइजन वैसे भी आपको पता है कि फिर से फैलने लगा था। अटैक इतना पावरफुल था कि स्पेस में भी क्रैक्स आने लगते हैं और डेमन स्पिरिट लैंड पूरा कोलैप्स कर जाता है, आसमान कोलैप्स करने लगता है और एंडलेस ओरिजिन एनर्जी यहाँ पर फैलता है। धीरे धीरे इंपैक्ट खत्म हो जाता है। ऑलसीर वहीं पे खड़े थे, इनके हाथों में एक ट्राइडेंट था जो कि एक एंशिएंट ऑरा दे रहा था, लेकिन फिर भी ये खड़े तो वहां पर थे, लेकिन इनके बाल वगैरह थोड़े खत्म हो गए थे, कपड़े थोड़े फट चुके थे। वांगलिंग अब पीछे की तरफ गिरता है, ये एक पिलर पे खड़ा था और जमीन पर गिरता है जो कि धंस रही थी। इसे लगता है कि शायद मैं अपने माँ और बाप से अब मिलने जा रहा हूँ। ऐसा लगता है मानो इसके फादर ऐसा हाथ हिला रहे हो। पुराने लोग इसे याद आते हैं और ये सोचता शायद यही बेस्ट था। इसे वांग पिंग, ली मुआन, इन लोगों की याद आती है कि शायद ये लोग मेरा वेट कर रहे होंगे। और ये मन में सोचता है कि यार सिटू और जावी से मैंने जो प्रॉमिस किया था वो मैं पूरा नहीं कर पाया। पर अचानक से डेमन स्पिरिट लैंड में दो लोग प्रकट होते हैं, एक मेल और एक फीमेल। एक तो वो ओल्ड मैन थे और दूसरी अपनी मूविंग में।
जो कि सुंदरता मैं क्या ही बोलूं। और जब ये देखती है Wang Lin की बॉडी को गिरते हुए, तो एक अलग ही से बेचैनी होती है, एक कॉम्प्लेक्स फीलिंग इसके दिमाग में आता है, मानो ये अपना कंट्रोल खो देती है और सीधा Wang Lin की तरफ बढ़ जाती है। ओल्ड मैन सोचते हैं बट फिर कुछ बोल नहीं पाते। मूविंग में यहाँ पर पहुंचती है और Wang Lin को पकड़ती है। पहली बार ये Wang Lin के सामने फेस टू फेस थी। अब ये स्पेस में मानो एक होल खोलती है, मतलब जो लोग स्टोरेज स्पेस यूज करते हैं, और उसमें से एक जेड बॉटल निकालती है, एक पिल सीधा Wang Lin के मुंह में डाल देती है। अगर Wang Lin खाना भी ना चाहे तो ये पिल ऐसा था कि जैसे ही आपके होठों को टच करेगा ये गल जाता है। और ये एक ही चीज़ बोलती है कि इस दुनिया में तुम्हें कोई नहीं मार सकता मेरे सिवा। और उसके बाद ये ऑलसिर को एक लुक देती है, एक खतरनाक कोल्ड लुक। ऑलसिर सीरियस हो जाते हैं, ब्रिलियंट व्हाइट सेंटेंस, और कुछ कदम पीछे हटते हैं। इनके हाथों में वो ट्राइडेंट था, मतलब त्रिशूल के समान एक अस्त्र। और इसके बाद इनकी नजर पड़ती है ओल्ड मैन पर और ये बोलते हैं लू युवांडो, क्या तुम लोग भी इस मैटर के बीच में आना चाहते हो? ओल्ड मैन यानी लू युवांडो देखते हैं पहले ऑलसिर की तरफ, फिर इस टाजिया की तरफ, और बोलते हैं कि मेरा टारगेट ये बंदा है। और ये टाजिया की तरफ बढ़ते हैं। टाजिया इनकी तरफ देखता है और थोड़ा सीरियस हो जाता है और बोलता है कि ये तुम हो, मतलब तुम मरे नहीं थे। अब ये बोलते हैं ओल्ड मैन कि वैसे तो मैं मर गया होता, लेकिन ब्रदर किंग लिंग ने मुझे बचा लिया था। हालांकि मेरी और उनकी बनती नहीं थी, लेकिन क्योंकि उन्होंने मुझे बचाया था तो मैं एक बार उन्हें बचाना चाहूंगा। और मानो एंशिएंट डेविल इनके सामने कुछ ना हो, ये वैसे आगे बढ़ते। टाजिया अब इनके ऊपर अटैक करता है। इधर मूबिंग में Wang Lin को यहाँ पर रखती है और ऑलसीर की तरफ बढ़ती है। ऑलसीर पीछे हटते हैं और बोलते हैं कि ब्रिलियंट वॉइड सेंटेंस, मैं आपके साथ दुश्मनी नहीं करना चाहता हूँ, इसका कोई आपके साथ रिलेशन नहीं है, तो फिर आप मुझे क्यों इसे मारने से रोक रही हो? मूविंग में एक ही चीज़ बोलती है कि तुम क्वालिफाइड नहीं हो कि इसे मार पाओ। अब ये अपने हाथ को घुमाती हैं और मानो कि यहाँ पर इल्यूजन प्रकट होता है, मतलब बहुत सारे मूविंग बे जैसे लोग यहाँ पर दिखते हैं, लेकिन ये आठ थे, नौ आपको पता है मर चुकी है यानी limuwan। और ये एक टेक्निक यूज करती है, spirit lock the soul, refine the heavens for energy. Same ये आठों अवतार भी सील बनाते हैं और यहाँ पर एक ओरिजिन एनर्जी का पिलर बनता है। ऑलसिर देखते हैं और मानो कुछ पढ़ते हैं मंत्र के रूप में। मूविंग में बोलते हैं कि तुम ये जो स्पेल यूज करते हो ना, ये हेवनली फेट वगैरह वगैरह मेरे सामने काम नहीं करेगा। अभी इनके पास एक बाम्बू स्लिप था, यानी बांस का कुछ था, वहां पर ओरिजिन एनर्जी गैदर होती है और जैसे ये खुलता है मूविंग में के आसपास एक ऑरा इकट्ठा हो जाती है और ये बोलती है कि वैसे तो मैं फर्स्ट हेवन ब्लाइट पर हूँ, लेकिन ब्रिलियंट वॉइड जो रियल में है, यहाँ की कोई भी ओरिजिन एनर्जी मेरे कंट्रोल के बाहर नहीं है, और अगर मैं चाहूंगी कि तुम इन्हें ओरिजिन एनर्जी यूज ना कर पाओ तो तुम नहीं कर पाओगे। और इस दौरान ये इस रून को एक्टिवेट कर देती है, मानो पूरे स्पेस का ओरिजिन एनर्जी बदलने लगता है और इनके आसपास इकट्ठा हो रहा था। और ये बोलती है मतलब एक आवाज में कि सील ऑलसिर की जो भी एक्सटर्नल ओरिजिन एनर्जी है उसे सील कर दो, और अपने आप ये ऐसा होने लगता है। बस ऑलसिर के अंदर में जो ओरिजिन एनर्जी थी जो उन्होंने रिफाइन किया होगा वो अफेक्ट नहीं होता है, बाकी बाहर का ओरिजिन एनर्जी अब ये यूज नहीं कर सकते थे।
ऑलसीर का भी चेहरा पहली बार बदलता है। इन्होंने सुना था कि ब्रिलियंट वॉइड सेंटेस के पास कोई ऐसा स्पेल है और आज इन्होंने देखा था। मतलब जब सेलेस्टियल्स थे भी तब भी जो ब्रिलियंट वॉइड के सेंटेस थी उनका एक अलग ओहदा था। और बेसिकली ये जो स्पेल आया था वो एंशिएंट सेलेस्टियल रियल्म से आया था, यानी ये जो सेलेस्टियल रियल्म्स हैं, ये जो चार बने थे बाद में, उनके पहले जो था उससे रिलेटेड था। और हर एक स्टार सिस्टम में एक सेंटेस होती है, वो इसे कंट्रोल करती है, बट सबका पावर अलग अलग है। मूविंग में इस दौरान वांगलिंग की तरफ देखती नहीं है, मतलब शायद ये अभी भी कंफ्यूज थी। बस एक चीज था कि ये वांगलिंग को मरते हुए नहीं देख सकती थी, अलग ही विचित्र फीलिंग, दर्दनाक बट था। कई बार तो ये रातों रातों में जाग जाती थी इस फीलिंग की वजह से, मानो इनका दिल रो रहा हो। और फिर सोच रहे थे कि यार ये ब्रिलियंट वॉइड के सेंटर्स को हुआ क्या, मतलब एक ऐसे बंदे के लिए ये कुछ भी करने को तैयार है। पर फिलहाल इसके पास ट्राइडेंट था, तो इस ट्राइडेंट के पावर को ये यूज करता है और तीन रेज ऑफ लाइट मूविंग में की तरफ पड़ती है। इधर वांगलिंग अपनी आंखें खोल लेता है जब कोलिजन होता है, और जब ये देखता है कि मूविंग में ऑलसीर से बैटल कर रही है तो इसका एक्सप्रेशन अलग ही कॉम्प्लेक्स हो जाता है और एक पेन इसके दिल में भी जागता है। मतलब इसे नहीं लगा था कि ये इस लेडी से इतना जल्दी मिलेगा। इसे वांगपिंग की भी याद आती है। वांगलिंग फिलहाल लोटस पोजीशन में बैठता है और मन में सोचता है इसके पास एक और स्पेल है। ये एंडलेस स्पेस की तरफ देखता है कि यार ये अज्योर लाइट शील्ड ये अभी भी टूट तो गया है पर गायब थोड़ी हुआ है। उसमें एक स्पेल था एट स्टार एंशिएंट गॉड का, जिसे लाइफ सेविंग स्पेल कहा जाता है। मुझे नहीं पता उसका पावर क्या है, लेकिन वो कमजोर नहीं होगा। अब वो जो ब्लू था पावर उसके अंदर, तो वांगलिंग का राइट आई चमकता है, तो अज्योर शील्ड का लाइट फिर से प्रकट होता है। और क्योंकि ये टूट चुका था तो वांगलिंग के आई के साथ ये फ्यूज हो रहा था। बस आपके पास काफी मात्रा में एंशिएंट गॉड एनर्जी होना चाहिए। अब इसके पास एक शॉर्टकट था, लेकिन प्राइस बहुत हैवी था। और वांगलिंग फाइनली बोलता है कि मुझे उसकी जरूरत नहीं है कि मुझे सेव करने के लिए, मैं खुद को बचा सकता हूँ। मैं नहीं चाहता कि तुम, तुम्हारा मेरे पे कोई एहसान हो। अब इस दौरान इसके पांचों एंशिएंट गॉड स्टार्स यहाँ पर चमकते हैं, रोटेट करने लगते हैं, और जो अज्योर ब्लू शील्ड था यानी इसके राइट आई में, वहां पर ये पावर बढ़ने लगता है। वो जो ब्लू आई था, जो ब्लू पावर था, वो और चमकता है। हालांकि वांगलिंग के स्टार सैटर्ड नहीं होते, लेकिन ये डिम होने लगते क्योंकि ये ज्यादा पावर उस ब्लू लाइट में भेज रहा था, उस पावर को यूज करने के लिए। शायद इसे लंबा समय लगे इन्हें रिस्टोर करने में। शैटर्ड नहीं होते, ये अच्छी बात थी। चार स्टार इसका डिम हो चुके थे। अब इस समय जो मूविंग में और ऑलसीर बैटल कर रहे थे वो भी इस तरफ देखते हैं, इस ब्लू लाइट की तरफ। तो पांचों स्टार धीरे धीरे डिम हो जाते हैं। अब जो राइट आई में वो ब्लू पावर था वो बाहर निकलता है, एक तलवार के रूप में बदलता है। ऑलसीर ने जब यहाँ पर एक टेक्निक यूज किया था, एक पिलर टाइप बनाया था, वो भी यहाँ पर ध्वस्त होने लगता है वांगलिंग के पावर के कारण। और ये लाइट चमकती है, पूरे डेमन स्पिरिट लैंड में फैलने लगती है। अभी जो एक बंदा आ रहा था वो जो सेलेस्टियल था, यानी सेकंड एल्डर भी बोल सकते हो, जिसके साथ बहुत सारे सेलेस्टियल्स थे, इनका भी वही मकसद था, एंशिएंट डेविल को मारना, क्योंकि वो सबका दुश्मन है। और ये सेलेस्टियल्स नहीं चाहते थे कि किंगलिंग जागे, क्योंकि इनकी इज्जत इधर बढ़ चुकी थी।
वांगलिंग मतलब किंगलिंग अगर जागेगा तो फिर से इन्हें उनके अंडर में आना पड़ेगा, लेकिन फिर भी एंशिएंट डेविल मरना चाहिए। और फिलहाल ये कोई एक फॉर्मेशन बना रहे थे डाओ रिफाइनमेंट यूज करने के लिए, और इनका एक ग्रुप ऑलसीर की तरफ बढ़ता है, लेकिन तभी वो ब्लू लाइट चमकती है। तो फिलहाल ऑलसीर ने वो जो पिलर बनाया था वो तो कोलैप्स कर जाता है, जो ट्राइडेंट की मदद से इन्होंने बनाया था। और वांगलिंग अब ऑलसीर की तरफ बढ़ता है। कल्टीवेशन अलायंस वाले भी आ रहे थे और वांगलिंग का स्पेल दोनों ऑलसीर के ध्यान में आता है। और फिलहाल ये ट्राइडेंट यूज करते हैं ताकि मूविंग में से थोड़ा इसे दूर फेंक सके। और वांगलिंग से बोलते हैं ठीक है फिर तुम मरना ही चाहते हो। इधर वांगलिंग मूविंग में को एक लुक देता है कि तुम्हारी जरूरत नहीं है, और अब रही बात पिल की, तो मैं किसी और तरीके से तुम्हें उसे रीपे कर दूंगा, और तुमने जो मेरी जान बचाई एक तरह से, उससे भी मैं कई गुना ज़्यादा पे कर दूंगा। मूविंग में का चेहरा बदल जाता है, फिलहाल वो पीछे हट जाती है और पीछे जाते जाते बोलती है कि मैं उसे देखना चाहती हूँ। यही इसका सबसे बड़ा डिज़ायर था, बाकी कोई नहीं समझ सकते थे। बट वांगलिंग थोड़ा सा कांप जाता है कि वो किसे बोल रही है देखने के लिए, वांगपिंग को बोल रही है। वांगलिंग एक ही चीज़ बोलता है कि तुम क्वालिफाइड नहीं हो। मूविंग में फिर से कुछ बोलना चाहती थी, पर तभी ये जो कल्टीवेशन अलायंस वाले थे सेलेस्टियल्स लोग, ये भी आ जाते हैं और मूविंग में इन्हें कोल्ड लुक देती है। और फिलहाल वांगलिंग ऑलसीर की तरफ चार्ज करता है। ऑलसीर के हाथों में वो अभी भी ट्राइडेंट था और वो जो ब्लू स्पेल था ऑलसीर को समझ में नहीं आता है, लेकिन फाइनली वांगलिंग कहता है कि ऑलसीर हमारा बैटल अब पूरा हो चुका है। और ये जो ब्लू लाइट था ये फैलने लगता है। ऑलसीर एक अलग डेंजर फील करते हैं जो कि बहुत रेयर है इनके जैसे बंदे के लिए। और ऑलसीर को अब जबरदस्ती सेकंड सील को खोलना पड़ता है। आधा खोल चुके थे, लेकिन इस दौरान स्पेस से एक पाम अटैक आ जाता है और ऑलसीर की बॉडी से टकराता है। स्पेस में एक वर्टेक्स बनता है जो रोटेट कर रहा था और लोगों को कुछ चीजें दिखाई देती हैं। बड़ी बड़ी बिल्डिंग है, ancient ones, blood red eyes, बड़े बड़े लोग एकदम मतलब खतरनाक। और इन्हें एक एंशिएंट एट स्टार का एंशिएंट गॉड दिखाई देता है। और ऐसे टोटल सौ थे आठ स्टार के एंशिएंट गॉड, लेकिन इनसे भी एक बड़ा फिगर था। और यहाँ पर एंशिएंट डीमंस भी दिखाई देते हैं और थोड़ी दूर में डेविलिश ऑरा भी थी। ये थे एंशिएंट डेविल्स और इन तीनों क्लैन के बीच में बैटल चल रहा था, यानी इसे हम एंशिएंट ऑर्डर क्लैंस का बैटल कह सकते हैं। और नीचे में बहुत सारे की रिफाइनर्स भी दिखते हैं, यानी अपने कल्टीवेशन वाले बंदे। बैटल काफी बड़ा था, अलग अलग जगह के लोकेशंस को दिखाया जाता है। मानो इन लोगों को ये लगता है कि ये डेमन स्पिरिट लैंड में है ही नहीं, किसी इल्यूजन में फंस चुके हैं। इसे बोलते हैं ड्रीम ऑफ एंशिएंट टाइम्स, सपना पुराने समय का। एंशिएंट डेविल भी हैरान था, वो ओल्ड मैन को भी कुछ चीजें तो याद रहती है ना, वो भी पुराने समय के थे। टाजिया के अंदर डर आता है कि प्रीमोडियल टाइम्स, क्या ये प्रीमोडियल बैटलफील्ड है? तो ये था पावर उस एट स्टार एंशिएंट गॉड का, लाइफ सेविंग ट्रेजर। और इस समय ये पावर और ज्यादा बढ़ता है, सौ एंशिएंट गॉड्स आगे बढ़ते हैं, डेमन क्लैन वाले, डेविल क्लैन वाले भी आगे बढ़ते हैं। और ये जो सौ एंशिएंट गॉड थे, इनके पीछे एक और बंदा था जो बहुत बड़ा था, मतलब एंशिएंट गॉड से भी ज्यादा हाइट, वो इनके साथ था। और ऑल सीर इस प्रेशर के सामने ये खून की उल्टी करने लगते हैं और पूरा सेकंड सील अब ये खोल चुके थे। इनकी ऑरा पहले से और ज्यादा बढ़ जाती है। ऑरा इतनी पावरफुल थी कि मानो ये जो प्रीमोडियल बैटलफील्ड बना था वो भी कोलैप्स कर जाएगा। और ये चिल्लाते हैं कि वांगलिंग बाहर आओ। अब इनका एज भी जो था वो तीस साल में आ जाते हैं, बाल एकदम काले हो जाते हैं।
ये था इनके सेकंड ब्लाइट का फुल पावर। वांगलिंग ने इन्हें मजबूर कर दिया था और ऑल सिर्फ गुस्से में चिल्ला रहे थे। वांगलिंग भी बोलता है मैं तुम्हारे सामने हूँ, और ये आवाज चारों तरफ गूंजने लगती है। इवन ऑल सिर भी चौंक जाते हैं और वांगलिंग की बस आवाज से यहाँ पर बहुत सारे लोग खून की उल्टी करने लगते हैं। और फाइनली वो जो फिगर था जो एट स्टार एंशिएंट गॉड से भी बड़ा था, ऑलसिर के सामने आता है। इतना बड़ा था कि क्या ही बोले, ऑलसिर भी इसे पूरी तरह से नहीं देख पाते, ज्यादा से ज्यादा बस कमर तक इतना ही देख पा रहे थे। और एक पावरफुल फोर्स ऑलसिर की तरफ पड़ता है, एक हवा का झोंके के समान। और जब ये हवा का झोंका जमीन से भी टकराता है तो जमीन में क्रैक आने लगते हैं। बहुत सारे जो अलायंस के कल्टीवेटर्स थे वो कोलैप्स करने लगते हैं। खास करके वो जो सेलेस्टियल लॉर्ड था ना, जो अभी आया था, वो भी डर जाता है जब इस फिगर को देखता है। पसीने छूटने लगते हैं, मानो ये कुछ कहना चाहता हो, खून की उल्टी करता है और यहाँ से शायद गायब हो जाता है। किसी को समझ में नहीं आता कि कहाँ, पर लोगों के पास समय नहीं था कि वो कुछ सोचे। अब जो ये जो स्पेस था, यहाँ पर एक ब्लैक डॉट जैसा कुछ दिखाई देता है, ये बड़ा होते जाता है, हवा और ज़्यादा इंटेंस होने लगती है, मानो एक जमीन का टुकड़ा नीचे गिर रहा हो। ऑल सिर एकदम सीरियस हो जाते हैं और ट्राइडेंट को हवा में फेंक देते हैं और खुद भी आसमान की तरफ बढ़ते हैं और एक खतरनाक लेवल का कोलिजन होता है। और वो जो जायंट था उसका एक फिस्ट अटैक आता है और ट्राइडेंट से टकराता है, साथ में ऑल सीर के साथ भी खतरनाक आवाज आ रही थी। ये और चारों तरफ फैलती है और ये जो बैटल ग्राउंड अभी बना था धीरे धीरे गायब होने लगता है। वर्ल्ड फिर से नॉर्मल हो जाता है, डेमन स्पिरिट लैंड फिर से दिखने लगता है। बहुत सारे अलायंस कल्टीवेटर्स यहाँ से गायब हो चुके थे, किसी को समझ में नहीं आता। और यहाँ पर लोगों को एक क्रेजी बंदा दिखता है। ऑल सिर ये जमीन में धंस चुके थे, खून की उल्टी करते, अंदर की मानो कुछ बॉडियां भी कोलैप्स कर चुकी थी। इनके पीछे टाजिया था और ऑल सिर एकदम गहरी आवाज में, मतलब खून की उल्टी करते हुए बोलते हैं कि थैंक यू. टाजिया का भी चेहरा एकदम पीला पड़ चुका था, मतलब दोनों एक दूसरे को मिल के बचा पाते। वांगलिंग भी आसमान से गिरता है, खून की उल्टी करता है। इसके अभी राइट आई में वो ब्लू लाइट थोड़ा थोड़ा चमक रहा था, फिर गायब हो जाता है। जो अज्योर शील्ड था वो हमेशा के लिए खत्म हो चुका था। वांगलिंग के हाथ में एक और चीज था, वो था ऑलसिर का ट्राइडेंट। फिलहाल वांगलिंग के पास कोई पावर नहीं था कि अब ये फाइट कर पाए। मूविंग में भी एकदम चौंक जाती है, मतलब ये क्या देखा इसने। और वो जो ब्रिलियंट वॉइड ओल्ड मैन था वो भी वांगलिंग की तरफ देखता है एक अलग नजर से। और इसे याद आता है मूविंग में की बात कि वो नॉर्मल कल्टीवेटर नहीं है, कल्टीवेटर कल्टीवेशन अलायंस वाले, मतलब वांगलिंग की तरफ एक डर के साथ देखते। ये चीज कोई कैसे भूल सकता है। प्रीमोर्डियल बैटल ग्राउंड, बहुत सारे लोगों को देखना, एंशिएंट डेमन डेविल्स, गॉड और वो जायंट फिगर। और ब्रिलियंट व्हाइट के जो ओल्ड मैन थे उन्हें लगता है यार ये जो वांगलिंग है, ये जो फोर डिवाइन सेक्ट के व्हाइट टाइगर क्लैन के जो एम्परर थे ये उनके जैसा है, वो भी ऐसी ही बैटल लड़े थे अलायंस और ब्रिलियंट वॉइड के साथ। आखिरी में मारे गए थे, लेकिन कोई उनके सामने जाने को, पास जाने को तैयार नहीं था, क्योंकि इतने लोगों को उन्होंने मारा था। ऑल सिर चिल्लाते हैं कि वांगलिंग तुम्हें मरना पड़ेगा। ये एक स्पेल यूज करने वाले थे, लेकिन फिर से स्पेस में है एक चेंज आता है, एक बंदा बाहर आता है। ये एक मिडिल एज मैन था और ये उनका ओरिजिन सोल था और इनके पीछे कुछ लोग और थे, और जियोर डिवाइन सेक्ट के, ब्लैक टॉर्टोइज सेक्ट के, व्हाइट टाइगर सेक्ट के, सीधा सीधा फोर डिवाइन सेक्ट के।
और ओल्ड मतलब मिडिल एज मैन की आवाज़ आती है कि हमारे फ्यूचर डिवाइन एम्परर को मेरे सामने कोई मार दे, बट आवाज़ एकदम प्यारी थी, एकदम नॉर्मल बोलते हैं, पर इनकी आवाज़ से ही पूरा डेमन स्पिरिट लैंड ट्रैम्बल करने लगता है। और इनकी नज़र पड़ती है बहुत सारे लोगों पर। ऑलसिर का चेहरा बदल जाता है कि वर्मिलियन बर्ड डिवाइन एम्परर, इससे भी मालूम था कि ये मेरा पप्पा है, जब मैं पैदा भी नहीं हुआ था तो ये नाम बना चुके थे। और Wang Lin की तरफ ये देखते हैं कि गुड, वेरी गुड, मतलब ये पहले ही आ चुके थे, बट Wang Lin को देखना चाहते थे कि ये कैसे बैटल करता है, क्या डिसीजंस लेता है। और अब ये बोलते हैं कि अब ये बैटल खत्म करना पड़ेगा। अब इनके हाथों में एक वाइट स्टोन प्रकट होता है, लेकिन गजब का ही हॉट एनर्जी था इसके अंदर। स्पेस में डिस्टॉर्शन होने लगता है और ये एक ब्लड में बदलता है, ड्रॉप ऑफ ब्लड में, और कोई भी इस ब्लड की तरफ देख नहीं पा रहा था। ओल्ड मैन फाइनली देखते हैं ब्रिलियंट वॉइड वाले और कहते हैं कि ये तो मतलब वर्मिलियन बर्ड का ट्रेजर है, प्रीमोर्डियल टाइम्स वाला। तो स्टोरी यही समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।